मैंने अपने हर एक वीडियो में आपको एक चीज़ के ऊपर फोकस करने के लिए बोला था कि ओवल्यूशन के दिन पे ही आपको रिलेशनशिप प्लान करना है, लेकिन ओवल्यूशन को कैसे बूस्ट कर सकते हैं उसके लिए बहुत ही ईजी तरीका जो काफ़ी सालों से पहले से चलता आ रहा है उसके बारे में आज इस वीडियो में डिस्कशन किया है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, प्लीज शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम हर्षिता वर्मा है और आपका मेरे चैनल twins my world पे बहुत बहुत स्वागत है। पुराने ज़माने से ये प्रचलन काफ़ी ज़्यादा चली आ रही है और उसका नाम है fertility massage. अगर आप fertility massage का इस्तेमाल रेगुलर बेसिस पे करती हैं, वो भी अपने ओवल्यूशन के दिनों से पहले, यानी कि जब भी अगर आपका पीरियड ओवर हो जाता है, मे भी जब भी अगर आपका पीरियड आता है तो वो तीन से चार दिन पाँच दिन तक वो स्टे करता है, लेकिन उसके बाद जब अगर आपकी ब्लीडिंग ओवर हो जाती है उसके बाद का जो समय होता है वो fertility massage के लिए सबसे ज़्यादा प्रयुक्त माना जाता है और उस टाइम पे आपको fertility massage ज़रूर करना चाहिए। कब तक करना चाहिए? जब तक कि आपका ओवल्यूशन नहीं हो जाता है। तो एक्सपेक्टेड टाइम जो कि अट्ठाईस से तीस दिनों की जो पीरियड साइकिल होती है उन महिलाओं के लिए मैं आपको बताना चाहूँगी कि तेरहवां, चौदहवां, पंद्रहवां जो तारीख होता है वो आपके ओवल्यूशन का संकेत होता है। उसी ड्यूरेशन में आपका ओवल्यूशन हो सकता है, यानी कि जो आपका एक्सपेक्टेड टाइम है जिस टाइम पे ओवल्यूशन हो सकता है। अगर आपकी पीरियड साइकिल तीस दिन की चलती है तो आप मान करके चलिए कि चौदहवां तारीख या पंद्रहवां तारीख आपका ओवल्यूशन का होगा, यानी कि उस टाइम से जिस टाइम से आपका पीरियड ओवर हो जाता है तब से लेके जब तक कि ओवल्यूशन ना हो जाए आपको fertility massage करनी है। Fertility massage कैसे करनी है, कितने समय में करनी है, कितनी उसकी ड्यूरेशन होनी चाहिए, इसके क्या-क्या बेनिफिट होते हैं, सबके बारे में बताऊंगी। लेकिन आपको ये जानना बेहद ज़रूरी है कि fertility massage का बहुत हद तक फ़र्क पड़ता है, उससे बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। वो बेनिफिट्स इस वजह से होते हैं क्योंकि जो आपकी फर्टिलिटी जो एरियाज़ होते हैं जहाँ पर आपके सारे रिप्रोडक्टिव अंग लोकेटेड होते हैं, उनको ट्रिगर करना या उनको स्टिमुलेट करना हमारी एक प्राइम जिम्मेदारी होती है। बहुत सारी महिलाओं को कई बार इनएक्टिविटी के भी वजह से उनके जो ट्यूब्स होते हैं उनकी हल्की फुल्की ब्लॉकेजेस भी आती हैं। तो आपके प्रॉपर ब्लड का सर्कुलेशन बना रहे इसलिए fertility massage आपको ज़रूर करना चाहिए, ताकि आपकी ओवरीज में, आपके यूट्रस में, आपके फैलोपियन ट्यूब में, आपके ओवरीज में अच्छी तरह से ब्लड का सर्कुलेशन जाए तो उनकी फंक्शनिंग भी काफ़ी अच्छी तरह से होती जाए। तो कोशिश आपको ये करनी है कि आपको रात के रात fertility massage करनी है। उसकी ड्यूरेशन होनी चाहिए दस मिनट से लेके पंद्रह मिनट। आपको बिल्कुल हल्के हाथों से fertility massage देनी है। लेकिन आपको ये पता कैसे चलेगा कि किस एरिया में देनी है? तो आपका जो नेवल होता है, जो आपकी नाभि होती है, नाभि से लेके चार उंगली नीचे तक का जो एरिया होता है उस पूरे एरिया को, मतलब वो पूरा एरिया जो होता है उसको हमको सर्कुलर मोशन में मसाज करनी होती है। तो ये दस से पंद्रह मिनट की मसाज आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। पूरे दिन भर आपको मसाज नहीं करनी है, लेकिन हाँ रात के रात बेड टाइम पे अगर आप ये मसाज करती हैं तो इसके बहुत ही ज़्यादा अच्छे फ़ायदे देखे जाते हैं। अगर जिन महिलाओं के ओवल्यूशन बूस्ट नहीं हो पाते हैं, जिनके अंडे की क्वालिटी कमज़ोर रह जाती है या उनकी साइज़ पूरी नहीं बन पाती है, तो एक से दो महीने जब अगर आप इस चीज़ को ट्राई करिएगा तो आपके अंडे की क्वालिटी काफ़ी हद तक बेस्ट होती है। अब रही बात कि मसाज करने के लिए हमें किसी लुब्रिकेंट की ज़रूरत होती है, हम कैसे मसाज करेंगे, तो उसके लिए बेस्ट तरीका है कि आप कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल करें।
जो कैस्टर ऑयल होता है उसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं और ये ऐसे फ़ायदे हैं जो कि बहुत सारी जो महिलाएं जिनको काफ़ी हद तक फर्टिलिटी के इश्यूज आ रहे हैं उनकी भी ये प्रॉब्लम दूर होती है। आपकी कैस्टर ऑयल की कुछ बूंदें नाभि में डालने से आपको बहुत हद तक फ़र्क पड़ेगा, आपकी स्किन में भी ग्लो आएगी क्योंकि नाभि के अंदर आपके जो सारे नर्व की एंडिंग होती है वहाँ पर समाहित होती है, तो आपकी स्किन का भी ग्लो होता है। आपकी ओवरऑल जो फर्टिलिटी का जो मसाज अगर आप दे रही हैं तो रिप्रोडक्टिव अंगों में प्रॉपर तरीके से ब्लड का फ्लो होता है, तो आपके अंडे की भी क्वालिटी काफ़ी हद तक इंप्रूव होती है। तो इस तरह से आप कोशिश करना है आपको कि बार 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 आपको fertility massage देनी है, लेकिन fertility massage सिर्फ और सिर्फ आप ओव्यूलेशन तक ही करिएगा। उसके बाद जब अगर आपको लगता है कि ओव्यूलेशन हो चुका होगा, यानी कि बीसवें दिन पच्चीसवें दिन उसको करने की आवश्यकता नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ अपने तेरहवें चौदहवें तारीख तक आपको इसको करना है। और कब से स्टार्ट करना है, जब से आपका पीरियड ओवर हो जाता है उसके बाद से आप इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। होपफुली इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको सारी की सारी जो भी आपके मन में डाउट्स होंगे सब कुछ क्लियर हो गए होंगे। और इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर शेयर और सब्सक्राइब करें। मुझे इंस्टाग्राम पे और फेसबुक का जो मेरा पेज है उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching Twins my world.